हेलो फ्रेंड्स तो चलिए आज बनाते हैं हम लोग आम्रखंड। तो ये आम से बनता है, श्रीखंड की तरह ही ये रेसिपी होता है, पर आम के पल्प डाल, डालकर बनता है। तो मैं कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बर्तन ली है, उसके ऊपर से छन्नी रख ली हूँ और उसके ऊपर मैं एक सूती का कपड़ा डालूँगी। और इसमें मैं 200 ग्राम दही है ये और एक कप है, कप से एक कप है। तो इसको हम लोग एक पोटली बना करके चार घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि इस दही का पूरा पानी निकल जाए। तो चलिए चार घंटे के बाद हम देखते हैं इस दही का पूरा पानी निकल गया है। तो हम लोगों को ऐसा ही दही चाहिए था। तो चलिए ये वज़न में 120 ग्राम है। तो ये 120 ग्राम हमारा दही है। तो हम लोग मैंगो भी, पका हुआ आम भी जो कट करके लेंगे वो भी 120 ग्राम ही लेंगे। जितना दही रहेगा उतना पका हुआ आम रहेगा। ये फिर एक मिक्सी का जार लेते हैं और इसमें हम लोग डालते हैं वन बाई थ्री कप पीसी हुई चीनी और ये वज़न में पचास ग्राम है। और इसमें हम लोग वन फोर्थ टी स्पून डाल देंगे इलायची पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून ही हम लोग जायफल का पाउडर डाल देंगे। और चलिए फिर इसको हम लोग मिक्सी में घुमा करके लाते हैं। तो ये देखिए हमारा चीनी, जायफल और इलायची का मिक्सचर तैयार हो गया है। तो अब इसको हम लोग जो हमारा जो दही था ना, पानी निकला हुआ, इसमें हम लोग मिला देंगे इसको। और चलिए फिर इसको साइड में रखते हैं और हम लोग उसी मिक्सर जार में ये आम के जो पल्प है ना, कटे हुए छिलके उतार करके, उसको हम लोग ग्राइंडर जार में टू टेबल स्पून हम लोग इसमें दूध डालते हैं और इसको, इसका एक हम लोग स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है आम का। तो चलिए फिर हम लोग जो चीनी और दही का जो हम लोगों ने मिश्रण तैयार किया था ना, चीनी, इलायची, जायफल और दही, उसमें हम लोग ये आम के पल्प को मिला देते हैं अच्छे तरीके से। तो चलिए एक हैंड विस्कर से इसको हम लोग अच्छे से धीरे धीरे करके मिला लेंगे अच्छे तरीके से। और इसको एकदम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। कम से कम एक मिनट तक इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए, तब ये एक साथ मिल जाएगा। और चलिए फिर टू टेबल स्पून इसमें हम लोग और दूध मिला लेते हैं। बस हम लोग को चार टेबल स्पून इसमें दूध लगा है। तो चलिए बढ़िया इसका एक मिक्स कर, तैयार कर लेते हैं।
तो देखिए हमारा मिक्स तैयार हो गया है। तो सब मिल गया है। देखिए इस तरीके से ही होना चाहिए पूरा। तो ये हमारा आम्रखंड का मिक्स तैयार हो गया। तो चलिए फिर इसमें हम लोग केसर के वाले दूध को मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, ये पूरा टोटली ऑप्शनल है, पर डालेंगे तो अच्छा लगता है। तो ये केसर वाले मिल्क को डाल के हम लोग थोड़ा सा मिला लेते हैं और ये हमारा खाने के लिए तैयार है। तो चलिए फिर इसको हम लोग सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। अभी तो आम का सीज़न है, आम भी मिलेगा और ये बहुत अच्छा बन जाता है। और इसको मैं आम के छोटे छोटे टुकड़े से गार्निश कर रही हूँ और कुछ बादाम के टुकड़े भी मैं इसमें डाली हूँ। तो आपको जो मन करे इसके <laughs> ऊपर डाल करके खाइए, ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए हम लोग दूसरा भी सर्व कर लेते हैं। तो इसमें भी हम लोग इसी तरह से डाल करके सर्व कर लेंगे और इसके ऊपर भी कुछ आम के पके आम के टुकड़े और बादाम से मैं गार्निश कर लूँगी। और फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है ना, थोड़ी सी भी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और खाइए, पीजिए, खुश रहिए। और मेरे को, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स कि कैसा बना था और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है, ठीक है? तो ज़रूर बनाइए एक बार ये आम्रखंड। बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत अच्छी लगती है, आप बनाते होंगे, पर एक बार मेरे तरीके से भी बनाइए। Thanks for watching.